हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का Library Science Special Classes में। आज का ये जो वीडियो है, इस वी, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आखिर वो ऐसे कौन से टर्म्स हैं, वो ऐसे कौन से शब्द हैं जो अक्सर एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं और जिनके बारे में ये छोटे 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 ऐसे वर्ड्स होते हैं जो जिसमें बहुत ही कंफ्यूजन होता है। तो चलिए आज उन सारे कन्फ्यूजन्स को हम दूर कर लेते हैं। जानते हैं कि what is requisition list. तो requisitionlist क्या होती है, तो इसको जानने के लिए सबसे पहले मैं आपको ये एक फॉर्मेट दिखा रही हूँ कि इसको बोलते हैं requisitionlist। Requisitionlist का मतलब होता है एक डिमांड लिस्ट, जो कि एक डिपार्टमेंट के द्वारा, डिपार्टमेंट में जो टीचर्स होते हैं और उनको जिन बुक्स की रिक्वायरमेंट होती है, डिमांड होती है उनकी, उन बुक्स की एक वो एक क्या करते हैं, एक प्रॉपर लिस्ट बनाते हैं और उस लिस्ट को वो अपने कॉलेज के लाइब्रेरियन को देते हैं। तो उसको ही बोलते हैं requisitionlist। तो ये देखिए, department, faculty name, designation, date, और यहाँ पे देखिए serial number, title, author, edition, year, publications, quality, sorry quantity, ये सारी चीज़ें उन्होंने इस पे क्या कर दिया है, पूरा डिस्क्राइब कर दिया है कि किसको किस डिपार्टमेंट की है और उसमें किस डिपार्टमेंट में कितनी नंबर ऑफ बुक्स, अ, किसी एक टीचर को चाहिए, ठीक है, और किस ऑथर की होनी चाहिए, कितनी क्वांटिटी चाहिए, इन सारी चीज़ों को क्या करते हैं वो डिटेल में इस requisitionlist में क्या कर, पूरा एक फॉर्म होता है, फॉर्म की तरह होता है और उसको फिलअप करते हैं और फिर वो उसको आगे फॉरवर्ड करते हैं किसको, लाइब्रेरियन को, ठीक है। तो जो requisitionlist होती है इसके तीन सेक्शन होते हैं, एक होता है left pane, right pane and last है सेंटर पेन। जो लेफ्ट पेन होता है वो उसमें क्या होता है, ये फिल्टर का काम करता है, ठीक है। इसमें यानी कि कौन, अब लाइब्रेरियन देखता है कि उसको कौन कौन सी बुक्स जो है वो मंगा सकता है, ठीक है। यानी कि फिल्ट्रेशन वाला काम जो होता है वो लेफ्ट पेन में होता है। Right pane contains online help and online clips, ठीक है। ये जो ऑनलाइन हेल्प प्रोवाइड करता है जो राइट पेन होता है, इसमें क्या होता है, अगर हम किसी इंफॉर्मेशन को छुपाना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं या शो करना चाहते हैं तो इसको हम इजीली राइट पेन के द्वारा शो और हाइड कर सकते हैं। ये एक सपोर्टिंग टूल आइकन की तरह यूज़ होता है। नेक्स्ट है the centre pane. Centre pane क्या है? It display requisitions. This the list format configurations icon allows user to select the list format, यानी जो एक लिस्ट फॉर्मेट प्रोवाइड करता है, ठीक है। They wish to use to display requisition in the list.
तो ये एक रिक्विजिशन जो लिस्ट है उसका एक फॉर्मेट तैयार करता है कि आप किस प्रकार से अपने बुक्स को, अपने Requisitionlist को प्रिपेयर करेंगे वो इस फॉर्मेट के थ्रू। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि व्हाट इज़ Requisitionlist. देखिए, अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो प्लीज़ मुझे उसको कमेंट के द्वारा ज़रूर, ज़रूर बताएँ, क्योंकि जब आप कोई कमेंट करते हैं, आप लाइक करते हैं, तभी हमें पता चलता है कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं। अब ये देखिए, ये जो पिक्चर है ये है Bay guide की। Bay guide क्या होता है? Bay guide ये देखिए, ये बे, ये देखिए इस प्रकार से ये bay one, bay two, bay three. अगर हम इसको शॉर्ट में समझें तो Bay guide क्या है? Bay guide एक स्टैक रूम में रखी हुई जो शेल्फ होती हैं उसी को ही बोलते हैं Bay guide. ठीक है, bay is the part of the face of rack between two consecutive uprights, यानी कि it should list the subject covered in the particular bay, giving the class number and requirement and equivalents in natural language. यानी कि Bay guide का मतलब अगर हम समझें तो Bay guide क्या होती है, वो हमको ये गाइड करती है कि जो भी हमारी डिज़ायर बुक है, यानी हमारी जो इंटरेस्टेड बुक है या विच बुक वी वांट, ठीक है, हम कौन सी बुक चाहते हैं वो कहाँ स्टैक रूम में कहाँ पर रखी हुई है, ठीक है, तो वो उसको बताने के लिए Bay guide का यूज़ किया जाता है, जहाँ पर पर्टिकुलर क्लास नंबर लिखे होते हैं और ये रैक बनी होती है शेल्फ में, जैसे अभी हमने आपको पिक्चर में दिखाया। ठीक उसी प्रकार से है नेक्स्ट है Shelf guide. ठीक है, Shelf guide का a record kept on the cards on cards of the books, किताबों के जो कार्ड्स होते हैं वो उनका एक रिकॉर्ड रखा जाता है and other material in library in the order in which they stand on the shelf. ठीक है, शेल्फ पे ये सारी चीज़ें रखी हुई होती हैं, बत-, पता चल जाता है कि कहाँ पर कौन सी, किस शेल्फ पे कौन सी किताबें, किस सब्जेक्ट से रिलेटेड किताबें वहाँ पर रखी हुई हैं, ये बुक कार्ड्स रखे हुए हैं, उसके आधार पे आप देख लीजिए। Each shelf should be provide a shelf guide. हर शेल्फ का, हर शेल्फ की हर अलग-अलग एक Shelf guide होती है। ठीक है, देखिए मैं आपसे इसलिए बोल रही हूँ कि आपके जो लाइक्स होते हैं, आपके जो डिसलाइक्स होते हैं, उनके थ्रू ही मुझे पता चल पाता है कि आप लोगों को मैं जो पढ़ा रही हूँ वो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। क्योंकि जब हम देखिए, जब हम फेस टू फेस बैठे होते हैं, ठीक है, फेस टू फेस जब हम पढ़ा रहे होते हैं या समझ रहे होते हैं, तो हमें आपके एक्सप्रेशन को देख करके समझ में आ जाता है कि हाँ बच्चे को ये समझ में आ गया है या ये बच्चे को समझ में नहीं आया। लेकिन यहाँ पर हम क्या एक ऑनलाइन।
डिस्कशन कर रहे हैं, ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, तो ऑनलाइन में हमें, मुझे कैसे पता चलेगा कि आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? वो तभी पता चल पाएगा कि जब आप लाइक देंगे, जब आप कोई मुझसे कम्युनिकेट करेंगे थ्रू द फीडबैक, ठीक है। जब आप अपना फीडबैक देंगे तभी मुझे पता चल पाएगा कि हाँ आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है। नेक्स्ट है Gangway guide. अब Gangway guide क्या होती है? Gangway is a passage between rows of stacks in stacking area. क्या है Gangway? क्या होता है, जब हम स्टैक रूम में जाते हैं तो gangway is a passage between rows. Passage का मतलब क्या होता है? ये एक रास्ता होता है रोज के बीच में। स्टैक में जो रोज, स्टैक रूम में जो स्टैक्स लगी, जो वो शेल्फ लगी हुई हैं, ठीक है, उनके बीच में जो रास्ता होता है उसको क्या बोलते हैं? Gangway बोलते हैं, ठीक है। तो Gangway इट इंडिकेट्स, क्या है, it indicates the subject covered in that area. ये हमें बता देता है कि जिस सब्जेक्ट की ये जो रास्ता है या ये जो शेल्फ है वो हमें किस सब्जेक्ट, वो मतलब किस सब्जेक्ट कवर, कवर, सब्जेक्ट को कवर करती है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है the tier guide. Tier guide का मतलब होता है लेवल या स्टैंडर्ड, ठीक है। In case of more than one tier stack, a tier guide should be provided on each tier and it shows the arrangement of books on the on that tier. यानी कि ये हमें बताता है it shows the arrangement of books, यानी बुक्स का जो अरेंजमेंट है वो इस टीयर पे कैसा है, क्या है, ठीक है। बुक्स के अरेंजमेंट के बारे में ये हमें बताता है। तो ये सारी जो चीज़ें थी वो सब चीज़ें किससे रिलेटेड हैं? ये सारी चीज़ें रेक्टिफिकेशन से रिलेटेड हैं। प्रिजर्वेशन एंड रेक्टिफिकेशंस होता है ना, एग्जाम्स में आते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस, तो वही सारी चीज़ें मैंने आपको इसमें बताई हैं। देखिए अगर भाई अगर आप लोग मुझे कुछ फीडबैक नहीं देंगे, अगर आप वीडियो नहीं देखेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि हाँ आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है। इसलिए अपना फीडबैक ज़रूर दें।